Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज हम अपने Dynamic Programming के Playlist का वीडियो नंबर 64 करने जा रहे हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि जब मैं इसको सॉल्व कर रहा था तो मैंने सोचा भी नहीं था कि ये डीपी का क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं आपको समझाऊँगा बिल्कुल वैसे ही, मैं ये मान के नहीं चलूँगा कि ये डीपी का क्वेश्चन है। मैं इसको जो बेसिक तरीका है उससे बनाऊँगा, बाद में मेमोइज करने की अगर हुई गुंजाइश तो मेमोइज कर देंगे तो वो डीपी बन जाएगा और क्या, ठीक है। दैट्स वाई मैंने इसको डीपी के Playlist में डाला है, ओके। तो डीपी कंसेप्ट एंड क्वेश्चंस वाला Playlist आप मेरा फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर मैं कोर से समझा रहा हूँ डीपी को कंसेप्ट्स के साथ, ठीक है। तो Leetcode नंबर 799 है, ईजी, मीडियम मार्क्ड है, बट काफ़ी ईजी है। मैं इसको सिंपल तरीके से बनाऊंगा without thinking about DP at all, ठीक है। तो देखते हैं, Champagne Tower क्वेश्चन का नाम है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे ये, इंटरेस्टिंग है और GOOGLE जनरली इसी तरह के क्वेश्चन पूछता है। It has been, it has been asked by Google. Question statement लंबा है बट है सिंपल, ठीक है। देखो यहाँ पर एक glass of pyramid, we stack, we stack glasses in a pyramid where the first row has one glass, second row has two glass and so on, इस तरह का है। देख रहे हो यहाँ पर, देखो ये रहा है ना, ये पहला रो है ऊपर वाला, इसको जीरोथ रो बोल रहा है वो, ये फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो है। जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग कर रखा है, क्वेश्चन के हिसाब से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। Then some champagne is poured into the first glass at the top. अभी, अभी सारे ग्लासेस खाली हैं, उसके बाद शैम्पेन डालना स्टार्ट किया इन लोगों ने ऊपर से, ठीक है। और हर शैम्पेन ना सिर्फ एक ग्लास शैम्पेन रख सकता है, उसके अलावा जितना डालोगे ना वो पोर होते जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये भी एक ग्लास तक भरेगा, फिर पोर होते जाएगा इधर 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 एंड सो ऑन, ठीक है। तो when the top most glass is full, any excess liquid poured will fall equally to the glass immediately to the left and right. तो यही से मुझे क्वेश्चन आसान लगने लग गया था। इसने बोला कि इक्वल हाफ में लेफ्ट और राइट में बट जाएगा, ठीक है, इक्वल हाफ में। मैं आपको बताऊंगा कि क्यों मेरे लिए आसान हो गया क्वेश्चन, अभी आगे बढ़ो। When those glasses become full, any excess champagne will fall equally to the left and right of those glasses and so on, ऐसे चलता रहेगा। A glass at the bottom row has its excess champagne fall on the floor. ये इस चीज़ पर ध्यान देना। ऑब्वियस सी बात है, जो सबसे नीचे जो ग्लासेस होंगे उस पर जो एक्सेस होगा ऑब्वियस है वो तो नीचे चला जाएगा ना, वो तो फिर ब-, ज़मीन में गिर जाएगा। For example, after one cup of champagne is poured, the top most glass is full, ठीक है। After two cups of champagne are poured, the two glasses on the second row are half full. ये क्या कह रहा है वो देखो, मतलब बोल रहा है अगर आपने एक ग्लास पानी डाला, शैम्पेन डाला, तो एक ग्लास तो ये समा सकता है यहाँ पर ना, तो एक ग्लास यहाँ फुल हो गया। उसके बाद आपने एक और ग्लास डाल दिया, दूसरा ग्लास डालोगे तो क्या होगा, जो एक्स्ट्रा एक आया ना उसको दो भाग में बांट दो, point five, point five, point five यहाँ गिर जाएगा और पॉइंट फाइव यहाँ गिर जाएगा, तो ये अभी हाफ फुल है, ठीक है। फिर जब एक ग्लास और डालोगे ना, जब एक ग्लास और डालोगे तो उसका point five, point five left side आ जाएगा, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, तो ये फुल हो गया है ना, फुल हो गया। इसी तरह गिरता चला जाएगा, ठीक है।
एंड सो ऑन। अब लास्ट में बोलता है now after pouring some non negative integer cups of champagne, ठीक है, आपको ये बोल देगा कि भाई कितने ग्लास शैम्पेन ऊपर से पोर किए गए हैं, ठीक है। Return how full the jth glass in the ith row is, jth glass in ith row. जैसे ये देखो यहाँ पूछ रहा है कि दो ग्लास डाला गया था ऊपर में, ठीक है, क्वेरी रो कितना है वन कॉमा वन और क्वेरी ग्लास वन है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये जीरोथ रो है, ठीक है, ये है मेरा फर्स्ट रो, ठीक है, ये रो है, पहला रो दूसरा रो। देखो यहाँ पर क्या पूछ रहा है, फर्स्ट रो का फर्स्ट ग्लास, फर्स्ट रो ये है और उसका फर्स्ट ग्लास ये है, ये जीरोथ ग्लास है, ये फर्स्ट ग्लास है। तो अगर मैं इंडेक्सिंग करूँ टू डी अरे की तरह अगर इंडेक्सिंग करोगे तो कुछ ऐसा नहीं दिखेगा। देखो तो इसको मैं हटा रहा हूँ, अ, ये जीरोथ रो है, ये जीरोथ कॉलम है, ये फर्स्ट रो है, जीरोथ कॉलम है, फर्स्ट कॉलम है, है ना। तो इसको ऐसे लिख सकते हो, मैं इनको हटा के यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ, zeroth row zeroth column, first row zeroth column, first row first column, यही तो है। और वन कॉमा वन पूछा गया है तो वन कॉमा वन में कितने पानी होंगे वही आपको बताना है, शैम्पेन होंगे कितने, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो दो ग्लास डाला गया ना, ठीक है, एक ग्लास जब डाला तो ये तो फुल हो गया एक ग्लास में, एक ग्लास में तो ये फुल हो जाएगा। जब दूसरा ग्लास डाला तो एक ग्लास पूरा एक्स्ट्रा आ गया यहाँ पर, तो पॉइंट फाइव यहाँ आ जाएगा और पॉइंट फाइव यहाँ आ जाएगा, है ना, पॉइंट फाइव यहाँ आ गया, पॉइंट फाइव यहाँ आ गया। तो दो ग्लास हमने डाल दिया। पूछ रहा है वन कॉमा वन में कितने पानी होंगे, तो वन कॉमा वन में देखो तो कितना है, जीरो पॉइंट फाइव, तो आंसर होगा जीरो पॉइंट फाइव। यहाँ तक क्लियर है। एक और एग्जाम्पल देख लो, यहाँ पर देखो चार ग्लास पानी डाला गया है यहाँ से, एक ग्लास जब डाला तो भर गया ये वाला, दूसरा ग्लास डाला तो यहाँ पर पॉइंट फाइव, यहाँ पर पॉइंट फाइव, है ना। जब तीसरा ग्लास डाला तो ये भी पॉइंट फाइव और आ गया, ये पॉइंट फाइव और आ गया, ये पूरा भर गया, ठीक है। जब चौथा डाला तो देखो ध्यान देना, देखो चौथा डालेगा तो क्या होगा, इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर पूरे तरीके से ध्यान देना। चौथा जब डालोगे तो देखो तीन ग्लास आपने डाल दिया वो तो बढ़ चुका, जब चौथा ग्लास आया है ना तो पॉइंट फाइव यहाँ गया होगा और पॉइंट फाइव यहाँ गया होगा, ठीक है। बट ये तो ऑलरेडी फुल था ना, तो ये क्या होगा, पॉइंट फाइव को दो भाग में बांट देगा, यहाँ से अपने लेफ्ट और अपने राइट से। यहाँ से पॉइंट फाइव का आधा कितना होगा, पॉइंट टू फाइव, जो कि यहाँ चला जाएगा, और पॉइंट टू फाइव यहाँ से गिरा देगा। लेफ्ट और राइट से गिरता है, हर ग्लास के लेफ्ट से और राइट से गिरेगा। तो पॉइंट टू फाइव यहाँ आ गया, पॉइंट टू फाइव यहाँ आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर कितना है, पॉइंट टू फाइव, यहाँ कितना है, पॉइंट टू फाइव, यहाँ कितना है देखो point two five, point two five, यानी कि पॉइंट फाइव आ गया इधर, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर मैं इंडेक्सिंग करूँ ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, अ, One comma zero, one comma one, ठीक है, ये है मेरा second row, two comma zero, two comma one, two comma two. क्या पूछा गया है? टू कॉमा ज़ीरो में कितने पानी है, शैम्पेन है सॉरी, तो टू कॉमा ज़ीरो में देखो ज़ीरो पॉइंट टू है, इसका आंसर ज़ीरो पॉइंट टू फाइव होगा। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। अब देखो मैं डीपी के बारे में सोच भी नहीं रहा, मैं आपको बता भी नहीं रहा कि डीपी का क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखता हूँ कि मैं कैसे अप्रोच में लूँगा इसको। देखो ये मैंने एग्जाम्पल लिया आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो चार ग्लास ऊपर से गिराया गया है, क्वेरी है रो टू कॉमा ज़ीरो, यानी कि इस, इसके बारे में बताना है आपको कि यहाँ कितना शैम्पेन गिरा है, ठीक है। तो अच्छा एक बात बताओ, मैं ना आपसे पूछता हूँ कि चलो ये बताओ कि इस वाले, अ, ग्लास में शैम्पेन कहाँ से आएगा? शैम्पेन सिर्फ यहाँ से आ सकता है, और कहाँ से आएगा? और कहीं से नहीं आ सकता, ठीक है। ये तो समझ में आ गया। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि इस वाले में देखो, इस वाले में, इसमें, इसमें शैम्पेन कहाँ से आ सकता है? इसमें शैम्पेन सिर्फ यहाँ से आ सकता है और कोई स्कोप ही नहीं है, राइट, ठीक है। अब मैं आपसे पूछता हूँ इसके बारे में बताओ, ठीक है। इसमें शैम्पेन सिर्फ यहाँ से और यहाँ से आ सकता है और कहीं से नहीं आ सकता, ठीक है। एक चीज़ ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इस पे ध्यान दिया आपने? मान लेते हैं आई कॉमा जे है ये, इसमें कहाँ कहाँ से आया? इसमें शैम्पेन कहाँ कहाँ से आया? I minus one comma J minus one. देखो ये टू कॉमा वन था, आई माइनस वन कितना हो जाएगा वन, जे माइनस वन कितना हो जाएगा ज़ीरो, वन कॉमा ज़ीरो से आया था। और कहाँ से आया था देखो तो, आई माइनस वन से आया था, कॉमा जे से आया था। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? देखो आई माइनस वन मतलब वन और जे है वन, वन कॉमा वन से आया था, देख रहे हो यहाँ और यहीं से तो आया था इसमें शैम्पेन, वही मैं कहना चाह रहा हूँ। तो क्या ये हर जगह लागू होगा? देख लेते हैं यार हर जगह लागू हो रहा है कि नहीं। मैं इसके लिए देखता हूँ टू कॉमा टू के लिए, टू कॉमा टू के लिए मान लेते हैं ये आई कॉमा जे है, तो I minus one J minus one यानी कि वन कॉमा वन। क्या वन कॉमा वन से आया इसमें? यस, सिर्फ वन कॉमा वन से आ सकता है। बट मैंने तो बोला कि I minus one comma J से भी आ सकता है, तो I minus one comma J क्या है देख लेते हैं। टू माइनस वन, वन आ गया, और जे क्या है टू है, तो वन कॉमा टू एग्जिस्ट भी करता है क्या? नहीं करता। देख रहे हो ये जीरो रो है, ये फर्स्ट रो है, सेकंड रो है। मैं बोल रहा हूँ फर्स्ट रो के सेकंड ग्लास से, तो फर्स्ट रो में सेकंड ग्लास एग्जिस्ट ही नहीं करता, कभी ऐसा होगा ही नहीं कि फर्स्ट रो में सेकंड ग्लास आए, ठीक है। तो हमें ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि जो आई है ना, जो आई है, ठीक है, वो कभी भी लेस देन, अ, ये नहीं होगा, जे नहीं होगा। देखो यहाँ पर आई लेस देन जे हो गया, ठीक है, तो अब ध्यान दो, हमें एक चीज़ क्या पता चल गया कि for a given I comma J इसमें कहाँ कहाँ से आएगा शैम्पेन, वो मैंने पता कर लिया कि आई माइनस वन से और जे माइनस वन से जितना भी शैम्पेन आ रहा है plus I minus one comma J से जितना शैम्पेन आ रहा है, दोनों को जोड़ देंगे, वही होगा मेरा आई कॉमा जे में शैम्पेन, है ना। इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, I minus one J minus one को ये अपर लेफ्ट बोलूँ, ठीक है, अप ऑफ लेफ्ट, ठीक है, या तो इसको बोलो, इसको बोलो अप ऑफ राइट। देखो यही पर यहाँ पर वही तो हुआ था, टू कॉमा वन है ना, तो I, I minus one J minus one क्या होगा, वन, वन कॉमा ज़ीरो, और I minus one comma J क्या होगा, वन कॉमा वन। यही दोनों से तो आया था यहाँ पर, दोनों को जोड़ दोगे तो यहाँ पर इसका पानी निकल जाएगा, ठीक है। ऑब्वियस बात है दोनों साइड से पानी, अ, शैम्पेन आ रहा है, ठीक है। अब देखते हैं क्या ये हर आई कॉमा जे के लिए वैलिड है। टू कॉमा टू को उठाते हैं, यहाँ पर देखो कहाँ से आ रहा है, वन कॉमा वन से सिर्फ आ रहा है। तो देखते हैं टू कॉमा टू है, क्या हो जाएगा, वन कॉमा वन आ गया, यानी कि अपर लेफ्ट प्लस यहाँ पर ध्यान देना वन कॉमा टू हो गया, वन कॉमा टू तो है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर जो रो है वो लेस देन कॉलम हो गया, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, कभी ऐसा नहीं होगा। तो पता है मैं क्या करूँगा, मैं एक चेक डाल दूँगा कि जब भी, है ना, जब भी रो जो है, रो बोले तो या तो आई जो है, अगर वो लेस देन कॉलम हो गया ना, कॉलम बोले तो जे, तो मैं ज़ीरो रिटर्न कर दूँगा। तो मैं इसको क्या करूँगा ना, इसको ज़ीरो ले लूँगा, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ले लिया इसको, ठीक है। तो अपर लेफ्ट से कितना आया था यहाँ पर, जितना भी आया था उसमें प्लस ज़ीरो करेंगे तो एनीवेज कोई इम्पैक्ट नहीं होगा। तो देखो मेरा ये भी काम कर जाएगा, बस मुझे एक चेक डालना पड़ेगा कि भाई आई लेस देन जे नहीं होना चाहिए, ठीक है, आई लेस देन जे नहीं होना चाहिए। अगर है ऐसा तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो रिटर्न कर दूँगा मैं, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ऐड करूँगा। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो यार ये क्वेश्चन काफ़ी सिंपल नहीं हो गया? डेफिनेटली हो गया, क्योंकि देखो आपको मान लेते हैं इस एग्जाम्पल को देखो, आपको टू कॉमा ज़ीरो का निकालना है, ठीक है। तो टू कॉमा ज़ीरो है, ये आपका आई कॉमा जे है। तो मैंने क्या बोला, आई कॉमा जे में कहाँ कहाँ से आएगा, I minus one J minus one से, ठीक है, और I minus one comma J से। तो I minus one J minus one क्या होगा, वन, और J minus one minus one हो जाएगा। तो ये तो डेफिनेटली इसको मैं नहीं लूँगा क्योंकि नेगेटिव इंडेक्स हो गया। यहाँ पर देखते हैं I minus one comma J यानी कि वन कॉमा ज़ीरो से आएगा, ठीक है, वन कॉमा ज़ीरो से आएगा मतलब यहाँ से आएगा। तो मैं वन कॉमा ज़ीरो के पास गया, मैं उससे पूछा भाई ये वन कॉमा ज़ीरो है ना, ठीक है। तो अब मैं इसके, यानी ऑब्वियस बात है मुझे पता थोड़ी है कि अभी यहाँ से आएगा कितना, तो मैं इसके पास चला जाऊँगा, इसको पूछूँगा कि भाई तुम बताओ कि तुम कितना दे, मतलब ये कितना पानी तुम गिराओगे शैम्पेन, ठीक है। तो मैं वन कॉमा ज़ीरो के पास आया, इधर आ गया, तो ये बोलेगा कि भाई, आ, मेरे पास तो कहाँ कहाँ से आया है, मेरे पास I minus one J minus one यानी कि ज़ीरो कॉमा माइनस वन और कहाँ से आया है? ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से आया है, तो ये तो नेगेटिव हो गया। ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से आया, मतलब ये बोल रहा है कि भाई मैं तो यहाँ से आया हूँ, तो मैं फिर यहाँ पर आ गया ज़ीरो कॉमा ज़ीरो के पास, ठीक है। मैंने दे-, जैसे देखा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पे आ गया, तो याद करो ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पे कितना गिराया गया था? चार ग्लास गिराया गया था, चार ग्लास है ना। पोर्ट कितना था? चार ग्लास। तो मैं यहाँ से चार रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। बट देखो ध्यान दो, चार रिटर्न नहीं करूँगा, याद रखो। चार क्यों नहीं रिटर्न करूँगा? क्योंकि भाई एक ग्लास तो यहाँ पर आ जाएगा ना, तो चार में से एक ग्लास कितना हो गया? तीन बच गए। क्या तीन गिराऊंगा? नहीं, तीन नहीं, तीन का आधा गिराओगे ना, क्योंकि आधा इधर गिरेगा और आधा इधर गिरेगा, ठीक है। तो तीन बाई दो कितना हो गया? वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर आ गया वन पॉइंट फाइव, ठीक है, कि वन पॉइंट फाइव यहाँ था, वन पॉइंट फाइव यहाँ था। तो अब यहाँ पर जब आया, ठीक है, वापस से रिकर्शन देखो उल्टा चल रहा है, यहाँ पर आ गया वन पॉइंट फाइव था यहाँ पर, तो क्या वन पॉइंट फाइव जब यहाँ आएगा तो ये वन पॉइंट फाइव पूरा भरेगा क्या? नहीं, सिर्फ वन भरेगा ना। तो वन पॉइंट फाइव में वन घटा दिया मैंने, ठीक है, कितना बच गया? ज़ीरो पॉइंट फाइव। उसका हाफ, उसका हाफ यहाँ जाएगा, उसका हाफ यहाँ जाएगा। तो याद है पॉइंट टू फाइव यहाँ आया था और पॉइंट टू फाइव यहाँ आया था, तो मुझे इसका निकालना था, तो यहाँ कितना आ गया? पॉइंट टू फाइव। यही मेरा आंसर है। कितना सिंपल था, छोटा सा ड्राई रन भी हमने कर दिया यहाँ पर, देखा कितना सिंपल। ऐसा क्यों किया मैंने? क्योंकि देखो मैं फिर से रिपीट करता हूँ, मुझे निकालना किसका था? मुझे निकालना था टू कॉमा ज़ीरो का, ठीक है। मैं टू कॉमा ज़ीरो पर आया तो टू कॉमा ज़ीरो ने बताया कि भाई मुझे ना यहाँ से मिलेगा पानी, शैम्पेन, तो मैं इसके पास आ गया। इसने बोला भाई मुझे यहाँ से मिलेगा, मैं इसके पास आ गया, ठीक है। यहाँ तक ही जा सकता हूँ, इसके ऊपर तो नहीं जा सकता मैं, ठीक है। तो मैंने ये, मुझे यहाँ का तो पता ही है कि भाई जब आई ज़ीरो था ना, एंड एंड जे ज़ीरो था ना, तो वहाँ पर कितना डाला गया था याद है? वहाँ पर डाला गया था पोर्ड। मैं रिटर्न कर दूंगा कि भाई यहाँ से यहाँ पर पोर्ड डाला गया था, राइट, पोर्ड डाला गया था। तो मैंने तो पोर्ड रिटर्न कर दिया, बट जब यहाँ पोर्ड आया तो यहाँ पर पूरा का पूरा चार थोड़ी आएगा, यहाँ पर चार ग्लास डाला गया था तो क्या पूरा का पूरा चार आ गया था क्या यहाँ पर? नहीं, चार नहीं आया था। यहाँ पर आएगा कितना? चार में से एक घर कर दिया, क्यों? क्योंकि एक ग्लास तो यहाँ भर जाएगा, उसका हाफ आएगा क्योंकि हाफ यहाँ और हाफ यहाँ। सिंपल है, मतलब it should make sense also, ठीक है। तो देखा जाए तो जो अभी स्टोरी सुनाई है, जो डायग्राम बनाया था, उसी से कितना सिंपल हो जाएगा। मैंने आपको क्या बोला कि मुझे पता करना है आई कॉमा जे के लिए, राइट, आई कॉमा जे के लिए पता करना है, ओके। पहले तो ये चेक डाल लो कि भाई आई अगर लेस देन ज़ीरो हो जाए या फिर जे अगर लेस देन ज़ीरो हो जाए, या फिर एक और चीज़ मैंने बता दी याद है, आई अगर ग्रेटर देन, सॉरी आई अगर लेस देन जे, जे हो जाए, ध्यान देना ये इंपॉर्टेंट है, आई लेस देन जे, और मैंने आपको सिखाया भी था यहाँ पर आई लेस देन जे वाला केस, देख लो यहाँ पर, ये तो कभी केस आएगा ही नहीं, तो उस केस में भी हम क्या करेंगे, रिटर्न ज़ीरो कर देंगे, ज़ीरो डॉट ज़ीरो, ठीक है, ठीक है, ये चीज़ तो सिंपल था। अब आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको क्या बोला था कि for a given I comma J उसको कहाँ कहाँ से मिल सकता है, लेफ्ट अप से मिल सकता है और राइट अप से मिल सकता है, है ना। तो लेफ्ट अप का मतलब क्या हुआ, solve I minus one J minus one, और राइट अप का मतलब क्या हुआ, solve I minus one comma J, यही दो से मिल सकता था। हम रिटर्न क्या करना है हमें, simple left up plus right up, यही रिटर्न करना है। देख लो इससे सिंपल क्या होगा। मैंने एक बार भी डीपी का जिक्र नहीं किया, मैंने यहाँ पर एक फ्लो डायग्राम आपको बना के दिखाया, डायग्राम बना के दिखाया, एक स्टोरी सुनाई, बस उससे एक सिंपल सा रिकर्शन लिखा गया मेरा। यहाँ तक क्लियर दिख रहा होगा आपको, बहुत सिंपल लग रहा होगा यहाँ तक, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब एक और चीज़ ध्यान दे दो, बाकी आपका सब कुछ हो चुका होगा। देखो ध्यान दो इस एग्जाम्पल पर, दो ग्लास डाला गया ऊपर जीरो कॉमा जीरो पर, पहले वाले ग्लास पर, और हमें रो और ग्लास देख रहे हो, query row query glass one one है, मतलब इसका निकालना यहाँ पर कितना हो जाएगा शैम्पेन, ठीक है। तो यार मतलब मुझे निकालना इसका है ना वन कॉमा वन का, तो बढ़िया है। तो मैं वन कॉमा वन के पास गया, मैं पूछा भाई तेरे पास कितना शैम्पेन है, तो ये बोलता है यार वन मुझे मेरे पास अभी पता नहीं है, मैं ऊपर वाले से पूछता हूँ। तो ऑब्वियस सी बात है वन कॉमा वन को कहाँ कहाँ से मिलने वाला था, I minus one J minus one, मतलब यहाँ से, और आई माइनस वन जे से, मतलब यहाँ से। तो राइट साइड से तो देखो क्या हो जाएगा, देखो तो आई माइनस वन यानी कि ज़ीरो और जे ज़ीरो कॉमा वन हो जाएगा, आई ग्रेटर देन जे हो गया, तो यहाँ से मैं ज़ीरो रिटर्न करता था, याद है, कॉर्नर केस था ये, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो गया ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। अब याद करो मैंने लिखा था ना कॉर्नर केस के केस में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो रिटर्न करूँगा, तो देखो यहाँ पर मैंने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो रिटर्न कर दिया, और जैसे ही I is equal to zero J is equal to zero हुआ, मैंने क्या, मैं, मुझे क्या भेजना चाहिए कि भाई कितना पोर्ड यहाँ पर गिराया गया था, राइट, कितना पानी यहाँ पर गिराया गया था। तो यहाँ पर तो दो ग्लास गिराया गया था ना, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रिटर्न कर दूंगा कि अगर भाई I is equal to is equal to zero है and and J is equal to is equal to zero है, तो मैं तो रिटर्न कर दूंगा कितना, जितना डाला गया था, रिटर्न पोर्ड, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, यहाँ से मैं दो रिटर्न कर रहा हूँ, बट क्या सही में यहाँ पर दो आना चाहिए, इधर दो आना चाहिए? नहीं। देखो अपर लेफ्ट से एक्चुअली में कितना आएगा वो देखो, अपर लेफ्ट से कितना आएगा, टू तो उसमें डाला गया था, लेकिन जब तक वो फुल हो जाए टू माइनस वन किया उसने, अपने आप को पहले तो फुल किया ना वन माइनस वन, उसका हाफ आता है हमेशा। क्वेश्चन में यही दे रखा है ना कि पहले जब दो ग्लासेस में भरा गया तो पहले ग्लास से तो ये भर गया, फिर बचा वन एक्स्ट्रा ग्लास, तो वन एक्स्ट्रा ग्लास एक यहाँ हाफ गिर जाएगा और एक यहाँ हाफ गिर जाएगा। तो इसीलिए मैंने देखो माइनस वन करके बाई टू भी किया, ठीक है। तो यहाँ पर एक्चुअली में कितना आया, पॉइंट फाइव, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि लेफ्ट अप से कितना आया, ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब देखो राइट अप से कितना आया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो है, लेकिन ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो में भी तो सेम चीज़ करूँगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आया, ठीक है, उसमें माइनस वन किया, बाई टू किया, ये तो देखो लेस देन ज़ीरो हो जा रहा है। तो राइट अप देखो तो कितना हो जा रहा है मेरा, राइट अप से कितना आ जा रहा है, माइनस वन बाई टू है ना, मतलब माइनस ऑफ ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये तो गड़बड़ है ना, तो ऑब्वियस सी बात है हमें ज़ीरो ही ऐड करना था, तो मैं चेक कर लूँगा, सिंपल सी बात है कि भाई अगर मेरा left up less than zero है ना, तो लेफ्ट अप को ज़ीरो ही रहने दो, ठीक है। या फिर अगर मेरा right up less than zero है तो राइट अप को ज़ीरो ही रहने दो। देखो नेगेटिव बन जा रहा है यहाँ पर, उसको मुझे नेगेटिव नहीं रखना है। तो मैं यहाँ पर बस एक चीज़, यहाँ पर हमें क्या डालना था कि अगर लेफ्ट अप जो मैंने निकाला है वो अगर लेस देन ज़ीरो आता है, ठीक है, तो लेफ्ट अप को ज़ीरो कर दिया, और अगर राइट अप को लेस देन ज़ीरो करना है, लेस देन ज़ीरो है तो राइट अप को भी ज़ीरो कर दिया, ठीक है। अब एक और लास्ट चीज़ देख लो जो मैंने बताया आपको कि भाई तुमको जितना मिला ऊपर से वो एग्जैक्ट उतना थोड़ी मिलेगा। वो बंदा क्या करेगा, तुम्हें माइनस वन करके बाई टू करोगे ना टू पॉइंट ज़ीरो, वो तुम्हें मिलेगा लेफ्ट अप को। अभी थोड़ी देर पहले वही तो सिखाया, राइट अप के पास जितना था वो उसमें एक माइनस करेगा, ठीक है, और उसमें टू पॉइंट ज़ीरो आएगा तुम्हारे पास। ये चीज़ मैंने अभी ऐड किया, ठीक है। तो देखा जाए तो हमने हर एक लाइन ऑफ कोड समझ लिया है। देखो कॉर्नर केस में ये तो समझ में आ रहा था, ये क्यों डाला वो भी समझ में आ गया, ठीक है। और ये वाला तो पता ही था आपको कि पहले ग्लास में इतना डाला गया था, ठीक है। हर एक लाइन आपको समझ में आना चाहिए, मेरा मेन इंटेंशन वही है, कोई भी लाइन में ऐसा नहीं रखना चाहता आपको समझ में ना आए। ये लेफ्ट अप से इतना आया, लेफ्ट अप क्या था I minus one J minus one, ठीक है। राइट अप से इतना आया आई माइनस वन जे, ठीक है। और माइनस वन क्यों किया, क्योंकि वो ऑब्वियस है जो ऊपर वाला ग्लास है उसने अपने पास एक ग्लास रखा होगा और उसका हाफ अपने लेफ्ट और अपने राइट में भेजा होगा, तो उसका हाफ यहाँ पर आया, उसका हाफ यहाँ पर आया, है ना, राइट अप से हाफ यहाँ पर आया, ठीक है। और ये चेक मैंने क्यों डाला वो भी आपको बता दिया एग्जाम्पल से। लास्ट में ऑब्वियस सी बात है left up plus right up ही भेजना है। तो देखा जाए तो कुछ नहीं है यार, देखा जाए तो सिंपल रिकर्शन ही तो था, ठीक है। बस मैंने एक मौका का फ़ायदा क्या उठाया, मैंने देखा सिर्फ दो वेरिएबल चेंज हो रहे हैं, ठीक है। मैं क्या करूँगा, मेमोइज कर दूंगा, बस बन गया डीपी, हो गया ना डीपी का क्वेश्चन। इसीलिए पहले ही वरीड मत हुआ करो, पहले देखो कि जितना सिंपलेस्ट तरीका से आप बना सकते हो उसको बनाओ, बाद में गुंजाइश दिखती है कि मेमोइज करना है तो कर दिया मैंने, बन गया डीपी का क्वेश्चन। तो पहले रिकर्शन और मेमोइजेशन से इसको सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है। और लेट्स सी इफ, और हाँ इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, मैं इसको मेमोइज कर दूंगा तो क्या हो जाएगा देखो तो, मैक्सिमम आई और जे का साइज़ दे रखा है, आई थिंक एक सौ, सौ सौ दे रखा है, तो मैं एक सौ एक, एक सौ एक ले लूँगा, ठीक है। तो मैक्सिमम साइज़ कितना होगा, एक सौ एक, एक सौ एक का क्वेरी रो के बराबर होगा, तो query row into query row, maximum time complexity इतना होगा, ठीक है। तो चलो पहले इससे सॉल्व करके देख लेते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ओके।
अब एक लास्ट चीज़ बस देख लो यहाँ पर, उसके बाद कोड करेंगे। मान के चलते हैं आपसे पूछा गया है वन कॉमा वन में कितना पानी है, सॉरी कितना शैम्पेन आएगा, और पता है चार ग्लास डाला गया है, ठीक है। तो देखते हैं, एक ग्लास डाला तो यहाँ पर तो फुल हो गया होगा पूरा, ठीक है। दूसरा ग्लास डाला तो यहाँ पर पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव आया होगा। तीसरा ग्लास डाला तो ये तीनों फुल हो गया होगा, राइट, ये भी फुल हो गया होगा। अब देखो चौथा ग्लास जब डाला तो देखो क्या हुआ, पॉइंट फाइव यहाँ पर आ गया एक्स्ट्रा, ठीक है, और पॉइंट फाइव यहाँ पर आ गया एक्स्ट्रा। लेकिन ये दोनों तो ऑलरेडी फुल था ना, तो फिर पॉइंट फाइव क्या होगा, यहाँ पर पॉइंट टू फाइव में टूट जाए, निकल जाएगा, और यहाँ से पॉइंट टू फाइव में निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन वो बह जाएगा ना, वो तो बह जाएगा, बट यहाँ पर पानी कितना रह गया भाई, यहाँ पर तो वन ही रह जाएगा ना, यहाँ पर तो वन ही रह जाएगा क्योंकि एक ही ग्लास ले सकता है। तो पता है मैं क्या बोल रहा हूँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट लास्ट पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ कि जिसका आपको आंसर पूछा गया है ना, वहाँ पर देखो आपने तो रिकर्शन यहाँ से स्टार्ट किया होगा, राइट, आई कॉमा जे यहाँ से स्टार्ट किया होगा, फिर आप यहाँ ऊपर से निकाला होगा आपने आंसर, है ना, आपने ऊपर से निकाला होगा आंसर कि भाई यहाँ से इतना आया, यहाँ से इतना आया, जो भी आया। बट यहाँ पर देख रहे हो आप इधर ही आकर रुक गए, है ना। यहाँ पर तो एक ग्लास भर ही गया था, लेकिन एक्स्ट्रा पॉइंट फाइव भी होगा, जो कि पॉइंट टू फाइव यहाँ निकल गया होगा, पॉइंट टू फाइव यहाँ निकल गया होगा। बट हम तो नीचे जा ही नहीं रहे, मेरा तो रिकर्शन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप ना इसमें जितना भी पानी था पूरा रिटर्न कर दोगे, point two five, point two five अलग करोगे ही नहीं, राइट, क्योंकि आप आई जे पर रुक जाओगे, ठीक है। तो आप पता है एक्चुअली में क्या रिटर्न कर दोगे, one plus, one point zero five return कर दोगे, ठीक है, जो कि आपको, सॉरी वन पॉइंट फाइव जीरो, क्योंकि आपको, जो कि आपको नहीं करना चाहिए था, क्योंकि एक आपको निकालना आई कॉमा जे का, ठीक है। तो आपने देखा कि अच्छा आई कॉमा जे में वन पॉइंट फाइव जीरो आ गया है, तो आप वन पॉइंट फाइव जीरो रिटर्न कर दोगे, जो कि गलत है, राइट, है ना, क्योंकि असल में जो एक्स्ट्रा पानी है वो तो बह जाएगा ना, वन के अलावा जो एक्स्ट्रा पानी है वो तो बह जाएगा, है ना, वन के अलावा जो एक्स्ट्रा पानी है वो तो निकल ही जाएगा ना। तो पता है मैं क्या करूँगा कि भाई अगर जो भी पानी निकला है मेरा, जो भी मेरा रिजल्ट आया है फाइनल आई कॉमा जे का, अगर वो वन से ज़्यादा है तो भाई मैं वन रिटर्न कर दूंगा, क्योंकि ऑब्वियस बात है ना, यहाँ तो वन ही रह सकता है, बाकी बह जाएगा। बट बहता हुआ मैं क्यों नहीं देख पा रहा हूँ, क्योंकि मेरा आई कॉमा जे पे ही स्टार्ट खत्म हो जाएगा कोड, रिकर्शन इधर ही आके रुक जाएगा ना, क्योंकि मैंने यहाँ से कॉल किया है, ऊपर जाएगा वापस इधर ही आके रुक जाऊँगा, है ना। तो मैं अपर लेफ्ट और अपर राइट जब करूँगा ना तो वन पॉइंट फाइव जीरो आ जाएगा, जो कि गलत है, है ना। इसका आंसर वन ही होना चाहिए, क्योंकि पॉइंट फाइव जीरो जो एक्स्ट्रा था वो लेफ्ट साइड और राइट साइड बह के निकल जाएगा। तो मैंने क्या बोला कि अगर वन से बड़ा हुआ जो भी आई कॉमा जे का मेरा आंसर है, तो मैं क्या करूँगा, रिटर्न वन पॉइंट जीरो कर दूंगा, क्योंकि वन पॉइंट जीरो ही रख सकता है एक ग्लास, उससे ज़्यादा नहीं रख सकता, बाकी तो बह जाएंगे, राइट। यहाँ तक क्लियर है। तो अब या तो ऐसे लिख दो, चेक डाल दो, या तो ऐसे सिंपली रिटर्न कर दो, मिनिमम ऑफ वन पॉइंट जीरो, ठीक है, और या तो फिर आई कॉमा जे का जो भी रिजल्ट आया है आपका, ठीक है। सॉल्व जो भी आपने रिकर्शन कॉल किया था, सॉल्व रिकर्शन कॉल किया था ना आई कॉमा जे के लिए, ठीक है, दोनों में से मिनिमम जो होगा वही होगा, ठीक है। वन से अगर बड़ा हुआ आंसर, सॉल्व में अगर 1.50 आ गया या कुछ भी आ गया तो आंसर 1.0 ही जाएगा, मिनिमम है वही आंसर जाएगा। यहाँ तक क्लियर होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था एक्चुअली में, और कंफ्यूजिंग भी होता है बहुत लोगों के लिए। तो हमें यहाँ पर एक लास्ट चीज़ क्या करनी चाहिए थी, जब मैं सॉल्व फंक्शन कॉल करूँगा ना आई कॉमा जे का, ठीक है, तो जो भी रिजल्ट आएगा मैं 1.0 और उसमें जो मिनिमम होगा वही रिटर्न करूँगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम कोड करने के लिए रेडी हो चुके हैं, तो चलो जल्दी से कोड करते हैं अपने रिकर्शन और मेमोइजेशन से, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैंने क्या बोला कि भाई रिटर्न सॉल्व फंक्शन करेंगे, ठीक है। सॉल्व फंक्शन में क्या क्या भेज देंगे, पोर्ट भेज देते कि भाई कितना पानी डाला गया था, ठीक है। और हमारा क्वेरी रो क्या है, ये है, और क्वेरी ग्लास क्या है, आई कॉमा जे हमारा ये है, ठीक है। लेकिन मैंने बोला था ना कि मिनिमम ऑफ 1.0 और जो भी सॉल्व से आएगा वही रिटर्न करेंगे, ये आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। डबल ऑफ सॉल्व क्या क्या भेज रहे हैं, इंट पोर्ट भेज रहे हैं और इंट आई इंट जे भेज रहे हैं, है ना। आई जे ज़्यादा सिंपल लग रहा है इसलिए मैंने वही ले लिया। तो सबसे पहला अगर आई लेस देन ज़ीरो हो गया या फिर जे लेस देन ज़ीरो हो गया तब तो कुछ नहीं करना है, सिंपल रिटर्न 0.0 करना है। लेकिन एक और चीज़ था, मैंने क्या बोला था कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आई जो है, है ना, लेस देन जे हो जाए, तो उस केस में भी 0.0 रिटर्न कर देंगे, ठीक है। और अगर I zero and and J is equal to zero हो गया, मतलब we reached top, we reached the top glass, है ना, तो उस केस में क्या करना है, रिटर्न जितना डाला गया था उसमें इतना डाला गया था तो भेज दिया मैंने, ठीक है। डबल अप लेफ्ट, ठीक है, सॉल्व क्या था, पोर्ड तो भेज ही रहे थे, P O U R D poured, I minus one J minus one, समझ में आ गया। डबल अप राइट से कितना आया, solve poured I minus one comma J, यही आया था ना, ठीक है। बट मैंने बोला था ना ऊपर से जितना भी आएगा वो पूरा का पूरा थोड़ी आएगा आपके पास, पूरा का पूरा थोड़ी आएगा, उसमें माइनस वन करेगा वो, फिर बाई टू करके हाफ आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर भी सेम, उसमें माइनस वन करेगा और बाई टू करके आपको हाफ मिलेगा, ठीक है। और हमको डबल पे आंसर चाहिए तो पॉइंट ज़ीरो मैंने कर दिया, ठीक है, पॉइंट ज़ीरो से डिवाइड कर दिया। यहाँ तक क्लियर है, बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं। और एक चीज़ बस ये वाला मैंने आपको बताया था कि अगर upper left less than zero है तो अपर लेफ्ट को किसके बराबर कर दो, 0.0 के बराबर कर दो। सिमिलरली अगर अपर राइट मेरा लेस देन ज़ीरो है तो अपर राइट को 0.0 के बराबर कर दो। लास्ट में कुछ नहीं करना है, upper left plus upper right return कर दो। सिंपल सिंपल सा रिकर्शन था और कुछ नहीं था, सिंपल सा रिकर्शन है बस यहाँ पर, है ना। पोर्ड का स्पेलिंग कहीं गलत कर दिया हमने, यहाँ पर गलत कर दिया है। लेट्स सी, पहले तो विदाउट मेमोइजेशन मतलब विदाउट डीपी हम इसको सॉल्व करके देखते हैं कि क्या होता है। टाइम लिमिट एक्सीड दे देगा क्योंकि देखो थर्ड एग्जाम्पल ही बहुत बड़ा है, है ना। तो थर्ड एग्जाम्पल के अलावा देख लेते हैं कि हमारा पास हो रहा है कि नहीं, ठीक है। टाइम लिमिट एक्सीड हो जाएगा बड़े केसेस के लिए। Let's see, indeed yes pass तो हो रहा है, लेकिन टाइम लिमिट एक्सीड हो गया बड़े एग्जाम्पल के लिए। तो मैं मेमोइज कर लेता हूँ, देखते हैं। पोर्ड क्वेरी क्लास और क्वेरी रो की वैल्यू 100 है मैक्सिमम, तो 101 ले लेता हूँ, ठीक है। और डबल में सब कुछ है तो डबल ले लूँगा, यहाँ तक क्लियर है। और एक डबल अरे को इनिशियलाइज कर लेता हूँ, I is equal to zero, I less than एक सौ एक, I plus plus, for int J is equal to zero, J is less than एक सौ एक, जे प्लस प्लस, ठीक है। T of I comma J is equal to minus one store कर देता हूँ उसमें, ठीक है। अब सब कुछ चेक करने से पहले पहले ही चेक कर लो, T of I comma J is not equal to minus one है क्या, तो ठीक है, टी ऑफ मतलब सॉल्व हो रखा है, टी आई कॉमा जे को रिटर्न कर दो, या फिर यहाँ रिटर्न करने से पहले टी आई जे स्टोर कर लो, ठीक है। लेट्स सी अब मेरा जो स-, ये वाला थर्ड एग्जाम्पल test cases ये भी पास होता है कि नहीं। पास हो गया, देखो सबमिट करके देखते हैं। रिकर्शन और मेमोइजेशन से हमने इसको सॉल्व कर लिया है इंडीड, ठीक है। अब देखो एक अलग वीडियो आएगी जिसमें मैं Bottom Up से भी इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा, बट मैं उसको Bottom Up नहीं बोलूँगा। जैसे यहाँ पर था ना सिंपल रिकर्शन था, फिर मेमोइज किया। जो अभी इसके बाद जो एक और नेक्स्ट वीडियो आएगी, आज ही आएगी, टेंशन मत लो, उस पर मैं आपको दिखाऊंगा कि विदाउट रिकर्शन कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। See you guys in the next video, thank you.